हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है ज़की और मेरे पास है सैमसंग गैलेक्सी A50। यहाँ पर देख सकते हैं सैमसंग गैलेक्सी A50 में 31 मार्च 2022 को new A forty update release किया गया था इंडिया के अंदर। अपडेट मैं आप लोगों को यहाँ पर चेक करा देता हूँ, तो सेटिंग में चलते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये है अपडेट। अपडेट का साइज़ यहाँ पर बताया गया है 140 एम बी और सिक्योरिटी पैच लेवल आपको मिल गया है 1 मार्च 2022 का, यानी कि 31 मार्च को ये अपडेट आया था इंडिया के अंदर, तो ये सेम मंथ का हो गया। अभी अप्रैल चल रहा है तो यहाँ पर आप लोग कह सकते हैं पिछले वाले मंथ। व्हाट्स न्यू में यहाँ पर देखा जाएगा इस तो कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है कि क्या न्यू फीचर ऐड किया गया है, कौन सा इंप्रूवमेंट हुआ है और कौन सा बग्स को फिक्स किया गया है सैमसंग गैलेक्सी A50 में। बस यहाँ पर गाइस लिखा गया है the security of your device has been improved, इसके अलावा और कुछ भी नहीं लिखा गया है। तो आज मैं आप लोगों को यहाँ पर एक क्विक रिव्यू दूंगा और बताऊंगा कि क्या न्यू चेंजेस हुए हैं, कौन सा न्यू फीचर ऐड किया गया है, क्या इम्प्रूवमेंट हुआ है और कौन सा बग्स को यहाँ पर फिक्स किया गया है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर से कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को जरूर से Subscribe कर लीजिएगा। सो गाइस, यहाँ पर सबसे पहले मैं बता दूं कि इस वाले अपडेट के बाद सैमसंग गैलेक्सी A50 काफ़ी फाइन वर्क कर रहा है। ऐसा मैं हमेशा इसलिए कहता आ रहा हूँ क्योंकि सैमसंग यहाँ पर वन you आई 3.1 को बहुत ही ज़्यादा स्टेबल बना रहा है आपका सैमसंग गैलेक्सी A50 के अंदर, क्योंकि इसमें और कोई new major OS update नहीं आने वाला है, तो इसको सैमसंग और भी ज़्यादा स्टेबल बना देगा। जब फुल्ली तरीके से ये फ़ोन जो है स्टेबल हो जाएगा उसके बाद से यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सिक्योरिटी पैच लेवल अपडेट जो है वो प्रोवाइड करना स्टार्ट कर देगा सैमसंग, वो भी 3 मंथ में, 4 मंथ में या फिर 6 मंथ बाद यहाँ पर सिक्योरिटी पैच लेवल देना स्टार्ट करेगा। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर चेंजेस दिखा देता हूँ क्या चेंजेस हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग चले आते हैं सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर अगर आप लोग devicecare में आते हैं, यहाँ पर बैटरी एंड devicecare इस पर टैप करते हैं तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर जो इंटरफेस है वो चेंज हो चुका है। ये पहले नहीं था 3.1 में, ये जो इंटरफेस है वो 4.0 वाला इंटरफेस आपको यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पे आप लोग कह सकते हैं कि इस वाले अपडेट के बाद यहाँ पर इंटरफेस जो है वो चेंज हो चुका है devicecare का। अगर हम लोग बात करें यहाँ पर रैम प्लस की, तो सैमसंग गैलेक्सी A50 में आपको रैम प्लस का फीचर नहीं दिया गया है। अगर मैं यहाँ पर मेमोरी में चलता हूँ तो यहाँ देख सकते हैं रैम प्लस वाला जो फीचर है अभी तक यहाँ पर नहीं आया है। और मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ कि सैमसंग गैलेक्सी A50 में आपको रैम प्लस का फीचर नहीं मिलेगा। आप लोग मैनुअली इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं, उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है, चेकआउट कर सकते हैं मेरे चैनल पर, आपका वीडियो जो है वो मिल जाएगा। अभी तक मुझे बस यही न्यू चेंजेस देखने के लिए मिला। अगर आप लोगों को नए कुछ चेंजेस देखने के लिए मिला है तो नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। इसके अलावा बात किया जाएगा इस बैटरी ड्रेन की और लेट चार्जिंग इशू की और हीटिंग इशू की, क्योंकि ये मेजर प्रॉब्लम है सैमसंग गैलेक्सी A50 का। तो मैं आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूँगा कि Samsung Galaxy A50 में अभी भी बैटरी ड्रेन की इशू हो रही है। ये इशू इसलिए हो रही है क्योंकि गाइस Samsung Galaxy A50 जो है काफ़ी पुराना फ़ोन हो चुका है और पुराना होने के कारण इसका जो बैटरी कैपेसिटी है ना कम हो रहा है, इस वजह से बैटरी जो है वो जल्दी ड्रेन हो रही है। लेट चार्जिंग इशू यहाँ पर नहीं है। हीटिंग इशू अभी भी देखने के लिए मिल रहा है। अगर आप लोग गेमिंग कर रहे हो या फिर ब्राइटनेस फुल करके यूज़ कर रहे हो या फिर कैमरा इस्तेमाल कर रहे हो तो यहाँ पर आपको फ़ोन जो है वो हीट हो रहा है। तो ये जो है मेजर इशू है Samsung Galaxy A50 का। इस अपडेट में और कुछ मुझे नया देखने के लिए नहीं मिला है, बस आप लोग कह सकते हैं कि बग फिक्सेस और न्यू सिक्योरिटी पैच लेवल वाला अपडेट ये हो सकता है। और यहाँ पर devicecare में आपको न्यू इंटरफेस जो है वो देखने के लिए मिल गया है इस वाले अपडेट के साथ। तो आप लोग नीचे कमेंट करके मुझे बताइए कि और क्या न्यू चेंजेस जो है वो देखने के लिए मिला है। तो I hope आप लोगों को यहाँ पर समझ में आ गया होगा। तो वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर से कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को जरूर से Subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं गाइज ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, THANKS FOR WATCHING, जय हिंद।